Himachal Pradesh एक बहुत ही खूबसूरत राज्य है। Himachal Pradesh एक डाइवर्स ज्योग्राफी वाला टेरिटरी है। पहाड़ है, snow filled mountains, plain area है, जितना दूर देखो उतने दूर खूबसूरत फूल, valley of flowers. Himachal Pradesh recently एक इंडेक्स आया है, एक रैंकिंग आई है, state of happiness ranking 2023। State of happiness ranking 2023। इस रैंकिंग में कहा गया है कि Himachal Pradesh is the happiest state in India. और हो भी क्यों ना, इतनी सुंदरता से भरपूर राज्य है, a state filled with beautiful scenic areas, बहुत सुंदर दृश्य, बहुत सुंदर इलाके हैं। पर आखिर हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं what exactly is the reason जिस वजह से इसको हैप्पीएस्ट स्टेट का ये दर्जा दिया गया है। और वो तब जब रिसेंटली इंडिया को वन ट्वेंटी सिक्स्थ पोजीशन पे रखा गया है, वन ट्वेंटी सिक्स्थ पोजीशन पे रखा गया है, 136, 137 कंट्रीज दुनिया में, उनमें से सबसे ज्यादा खुश स्टेट फिनलैंड है। इंडिया को बहुत लो, बहुत पुअर, बहुत लो रैंकिंग मिली है। इनफैक्ट अगर मैं आपको दिखाऊं, इंडिया के फाइनेंस मिनिस्टर एस जयशंकर जी ने इस बात को क्रिटिसाइज किया है कि कभी इंडिया आके देखिए, we are amongst the happiest nations, we are amongst those countries जो इस टाइम पे सबसे ज्यादा खुश हैं, सबसे ज्यादा सुखी हैं। फिर भी United Nations Sustainable Development Solutions Network ने हमको one of the happiest countries की कैटेगरी में रखा ही नहीं है। तो यही रीजन बना कि इंडिया की लो रैंकिंग है आपके यूनाइटेड नेशंस के सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोल्यूशन नेटवर्क की रिपोर्ट के अंदर, रैंकिंग के अंदर। But out of the Indian states Himachal Pradesh is the happiest one. अब एक बारी मैं ऐसे ही सिमिलर सा एक और आपको इंडेक्स दिखाना चाहता हूं। यहां पे सबसे ऊपर केरला है, फिर सेकंड पर गुजरात, थर्ड पे Tamil Nadu. These are big size states जिनके पास domestic product, gross state domestic product, जिसका मतलब है कि आखिरकार स्टेट पैसा कितना कमाता है, ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, एक स्टेट की साल भर में कितना उत्पादन होता है, कितनी कमाई होती है, कितना डोमेस्टिक प्रोडक्शन होता है। अब Himachal Pradesh का इन सारे स्टेट्स के मुकाबले जीएसडीपी इतना हाई नहीं है, जीएसडीपी इतना हाई नहीं है, but still Himachal Pradesh top 4 में है, one of the happiest state है। और यही बात एक अलग इंडेक्स के द्वारा, एक अलग एचआर ह्यूमन रिसोर्स फर्म के द्वारा, जिसका नाम है happy plus consulting, happy plus consulting, इनके द्वारा ये डेटा दिया गया that Himachal Pradesh is the happiest. Can you guess which is the unhappiest? सबसे अनहैप्पी स्टेट कौन सा है इंडिया का? It is Uttar Pradesh. Well, इसको हम इतना सरप्राइज के तौर पे नहीं लेंगे। अभी रिसेंटली जो एनकाउंटर की सीरीज देखी है हमने यूपी के अंदर, तो पॉसिबिलिटी है कि उत्तर प्रदेश में गवर्नमेंट और पुलिस का थोड़ा हाई हैंडेड एटीट्यूड है, थोड़ा हाई हैंडेड एटीट्यूड है, इस वजह से उनको हैप्पीएस्ट की कैटेगरी में नहीं रखा गया है। तो जो मैं अभी आपको डेटा बता रहा हूं, ये डेटा एक रिटायर्ड ऑफिसर, सिविल सर्वेंट के द्वारा दिया गया है। इनफैक्ट एम्ब्रोसिया नाम की एक रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट के थ्रू पता चला है in terms of per capita liquor consumption, शराब जो यू नो छोटा छोटा little little, in terms of liquor consumption Himachal Pradesh is amongst the top 7 states. Punjab भी इस लिस्ट में है। तो हो सकता है लिकर कंजम्पशन का और कहीं ना कहीं एक हैप्पी लाइफ का कोई ना कोई रिलेशनशिप है। मतलब it is not such a big coincidence कि पंजाब भी इस टॉप 7 की लिस्ट में आता है। But alcohol does not solve any problem of any life's problem. Life में किसी भी प्रॉब्लम को अल्कोहल सॉल्व तो नहीं करती है। तो there are a lot of facts, lot of points जिनके बेसिस पर हैप्पीनेस आपको देखने मिलती है। अब ये जब भी डेटा निकालते हैं तो वहां पर जेनरोसिटी देखते हैं कि स्टेट के अंदर कितने दया, दयालु, दयावान, कितने ज्यादा जेनरस पॉपुलेशन है, दयालु लोग कितने हैं, दूसरों को दान देना, दूसरों को असिस्टेंस प्रोवाइड करना, चैरिटेबल वर्क करना। जिस स्टेट में, जिस कंट्री में ऐसी जेनरोसिटी ज्यादा होती है वो स्टेट हमेशा सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशंस नेटवर्क के ग्लोबल पैरामीटर्स के हिसाब से आगे रहता है। Himachal Pradesh में भी जब हम जेनरोसिटी की बात करते हैं तो it is much ahead the other states, बाकी स्टेट्स के मुकाबले काफी आगे है। दूसरी बात, दूसरा क्राइटेरिया देखा जाता है परसेप्शन ऑफ करप्शन, भ्रष्टाचार। Himachal Pradesh एक छोटा राज्य है, बार बार अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज पर करप्शन का आरोप लगता रहता है, छोटे बड़े भ्रष्टाचार के करप्शन के आरोप लगते रहते हैं, but mostly it doesn't affect the people of Himachal Pradesh at a very large level. ठीक है ना, मतलब बा, बाकी स्टेट से अगर कंपेयर करो तो बाकी स्टेट्स के मुकाबले इनका ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, स्टेट का ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट मतलब साल भर में कितनी कमाई होती है, इतना ज्यादा तो नहीं है as compare to Gujarat, as compare to Maharashtra, as compare to Karnataka, as compare to Punjab, as compare to Haryana. Himachal Pradesh की ना आबादी उतनी ज्यादा है, ना जीएसडीपी, जीएसडीपी मतलब साल भर में कितनी कमाई करता है एक स्टेट, ना वो ज्यादा है। स्टिल इन दैट केस आपको देखने मिलेगा कि बाकी बड़े स्टेट से ज्यादा हैप्पी ये आपको Himachal Pradesh स्टेट देखने मिल रहा है। तो ये कुछ पैरामीटर्स हैं जिनको देखा गया, जिनको हैप्पीनेस के बेसिस पर जांच करने के लिए रिव्यू किया गया, and it has been found out that it is amongst the happiest Indian states. यहां पे sense of nationalism is very high. Himachal Pradesh के, Himachal Pradesh की पॉपुलेशन के कंपैरिजन में, in terms of population, the people who enlist themselves in armed forces is very high. Population के कंपैरिजन में जो लोग खुद को सेना में डालते हैं बाकी स्टेट्स के मुकाबले, तो in comparison to the population of the state, population कम है बट फिर भी एक बड़ी जनसंख्या आर्म्ड फोर्सेस में जुड़ती है, आर्म्ड फोर्सेस में जाती है। तो एक ये फैक्टर भी है कि नेशनलिज्म की भावना है, and they are feeling that peace, their the patrioticness, the brotherhood. Tourist घूमने जाते हैं, उनसे इंटरेक्शन होता है, कल्चरल एक्सचेंज होता है, ग्लोबल एक्सचेंज होता है। तो ये सारी बातें अभी रिसेंटली एक रिटायर्ड सिविल सर्वेंट ने अपने आर्टिकल में Himachal Pradesh के बारे में देखने मिली है। What makes Himachal Pradesh the happiest state in India, these are certain factors. तो इन टर्म्स ऑफ जेनरोसिटी वो बहुत हाई है। ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट उतना ज्यादा नहीं है, but when it comes to the population, आबादी के मुकाबले, आबादी के कंपैरिजन में काफी ज्यादा है, काफी हाई देखने मिलेगा। उसके अलावा आपको social पैरामीटर्स के ऊपर Himachal Pradesh की ग्रोथ काफी समय से हो रही है, एजुकेशन लेवल बेटर होता जा रहा है, हेल्थ केयर, हेल्थ कंडीशन बेहतर होते जा रहे हैं, new hospitals have been opened as part of government initiatives. हाँ, मैं ये नहीं कह रहा कि करप्शन बिल्कुल नहीं है, कई बार सरकार पे करप्शन के आरोप लगे हैं, बट फिर भी state in terms of health reforms पहले से सुधरा है। सरकार के ऊपर उतना ज्यादा पैसा नहीं है कि वो बजट आसानी से social रिफॉर्म्स के ऊपर लगा सके, हेल्थ के ऊपर, एजुकेशन के ऊपर लगा सके। फिर भी जितना भी पैसा गवर्नमेंट लगा पा रही है, हेल्थ और एजुकेशन रिफॉर्म्स हुए हैं। That is why they have been given highest rank, first rank. और ये पहली बार नहीं है, पिछली बार भी, पिछले एडिशन में भी जो इस एचआर फर्म के द्वारा, इस कंसल्टेंसी फर्म के द्वारा इनको फर्स्ट रैंक दी गई है। This is not the first time. Last year also Himachal Pradesh got the first rank in the happiest state of India. तो इतना ज्यादा डाइवर्स ज्योग्राफी वाला राज्य एक बहुत ज्यादा सुखी, एक बहुत ज्यादा खुश राज्य है। उसके certain factors I have discussed with you, that is it. Peaceful condition होना किसी भी स्टेट में बहुत जरूरी है, करप्शन की कमी होना किसी भी स्टेट में बहुत जरूरी है। बाकी स्टेट्स के मुकाबले Himachal Pradesh में ये दोनों ज्यादा हैं। It is more in comparison to the other Indian states. That is why it has risen with flying colours this time कि इतनी अच्छी रैंकिंग, इतना अच्छा इनको, अ, स्कोर मिला है, इतनी अच्छी रैंकिंग मिली है, राइट।
Alright, thank you. इस सेशन को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. Let's connect on our social media website. I will share the link with you. That is Vasu Katara study IQ. Telegram है ये मेरा, वसु कटारा studyiq, इस पे आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। आप मेरे साथ ये टेलीग्राम ग्रुप है, by the way, please connect here. I tell you, एक अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, studyiq डॉट कॉम पे आकर live classes, live course, UPSC live पे क्लिक करें, आपको बैच नंबर 3 प्रीलिम्स टू Interview बैच देखने मिलेगा। The fees seem to be very high, don't, don't pay this much, इतना आपको पे नहीं करना। हमारे कोर्सेज एक अफोर्डेबल अट्रैक्टिव फीस में अवेलेबल रहेंगे आपके लिए। Vasu live admission discount code को अगर आप यूज करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, मैक्सिमम डिस्काउंट अवेल करने का मौका मिलेगा। शुक्रिया सेशन को देखने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। Good bye, good luck, take care.